है आपका हमारे YouTube channel Smart Jobs में। तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी है ये वैकेंसी एक खास डिपार्टमेंट और साथ ही बहुत ही अच्छी कंपनी की तरफ से आ रही है। सबसे पहले मैं आपको इसकी कंपनी का नाम बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये कंपनी किस क्षेत्र में वर्क करती है। देखिए गाइज, ये कंपनी जो है एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कुछ स्पेसिफिक जो हमारे कंपोनेंट्स होते हैं उनको यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करती है। ये मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है। यहाँ पर जैसे आप लोगों के जो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं गियर प्रोटेक्शन, जो प्रोटेक्शन इक्विपमेंट होते हैं या फिर और भी अन्य प्रकार के इस तरीके के इक्विपमेंट आप जो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। अब गाइज मैं आपको इसका नाम बताना चाहूँगी। मैंने नाम स्टार्टिंग में इसलिए नहीं बताया क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ये इस नाम को नहीं जानते होंगे, क्योंकि गाइज ये जो कंपनी है अपना प्रोजेक्ट ज़्यादातर दूसरी कंपनियों को देती है, उसके बाद उनसे यहाँ पर हायरिंग करवाती है। तो ये डायरेक्ट हायरिंग बहुत ही कम करती है। यहाँ पर इसने बहुत टाइम बाद, मतलब कह सकते हैं कि काफ़ी टाइम बाद इसने खुद के डिपार्टमेंट से हायरिंग निकाली है, उसके बाद यहाँ पर वॉक इन interview कंडक्ट कराया है। बट ज़्यादातर ये जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है ये दूसरे डिपार्टमेंट को अपना कॉन्टैक्ट देती है कि इतने सारे स्टूडेंट्स को हमें हायर करके लाइए, और अपनी जो भी उनकी मतलब रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है उन स्टूडेंट को अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी पर उनको यहाँ पर रखती है। और यहाँ जो भी कैंडिडेट हमारे एलिजिबल रहेंगे वो इस वीडियो को कंटिन्यू करें। तो सबसे पहले मैं बता देती हूँ कौन-कौन स्टूडेंट एलिजिबल है। इस वैकेंसी के लिए हमारे फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही गाइज यहाँ वॉक इन interview रखा जाएगा 5 जनवरी से। कब से? 5 जनवरी से 14 जनवरी तक इसका वॉक इन interview चलेगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर इस वॉक इन interview को अटेंड कीजिएगा। गाइज इस वैकेंसी की जो आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है, डिप्लोमा क्वालिफिकेशन रहेगी। डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा में हमारी जो ब्रांच है काफ़ी सारी रखी गई है, जैसे मैं ब्रांच भी बता देती हूँ जिससे कि हमारे ब्रांच एलिजिबल रहेंगे वो वीडियो को कंटिन्यू कर पाएंगे। ब्रांच आपकी मैकेनिकल रहेगी, मैकेनिकल से रिलेवेंट प्रोडक्शन हो गया, आरएसी हो गई या फिर ऑटोमोबाइल ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही गाइस इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच वाले यहाँ पर अप्लाई करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेवेंट आपकी अदर कोई ब्रांच है, इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन या फिर अदर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल कोई भी ब्रांच है अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ हमारे इलेक्ट्रिकल ब्रांच वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, इससे रिलेवेंट कोई भी ब्रांच है अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे टेलीकम्युनिकेशन, टेलीकम्युनिकेशन वाले कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और गाइज ये वैकेंसी आप लोगों को ऑफलाइन यहाँ जाना होगा, उसके बाद ही आप लोगों को इसका रिप्लाई मिलेगा। जब भी आप लोगों को कोई भी वॉक इन interview मिला करे और आप उसकी लोकेशन के लिए एलिजिबल हैं तो आप सबसे पहले वॉक इन interview अटेंड करें, क्योंकि वॉक इन interview में हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है आपकी कि वहाँ से आप लोग अगर सेलेक्ट हैं तो मतलब वहाँ रिप्लाई मिलेगा, अगर सेलेक्ट नहीं है तो आपको मना कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन में काफ़ी टाइम तक होता है कि आ, मतलब बहुत टाइम तक तो रिप्लाई नहीं आता है। स्टूडेंट्स कम से कम दस बीस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते रहते हैं, उसके बाद भी रिप्लाई नहीं आता है। तो ऑनलाइन में ऐसा होता है कि काफ़ी टाइम क्या होता है कि आपने रिज्यूम सेंड किया या कोई भी एप्लीकेशन पे फॉर्म फिल किया तो एचआर हमारे देख ही नहीं रहे हैं या फिर देख रहे हैं तो वहाँ पर उन लोगों को रिप्लाई किया जिनके पास बहुत ज़्यादा स्किल है। तो ये चीज़ें मेन होती है कुछ। आपको किसी ना किसी चीज़ का एडवांटेज है तो किसी चीज़ का डिसएडवांटेज तो होता ही है गाइस। अब आपको ऑनलाइन का एडवांटेज ये मिल रहा है कि आप घर बैठे ही यहाँ पर अप्लाई कर पा रहे हैं। अब इसका डिसएडवांटेज भी है कि आपको ये मतलब गारंटी नहीं मिलती है कि आपका रिप्लाई आएगा ही आएगा। ये चीज़ें होती हैं कुछ, ठीक है। अब यहाँ हम लोग बात कर लेते हैं इसके अप्लाई लिंक की। अप्लाई लिंक आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है और कमेंट बॉक्स में भी पिन की गई है। तो जैसे कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं गाइस, यहाँ पर आप सभी डिप्लोमा कैंडिडेट हैं, बिल्कुल फ्रेशर हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेनी वालों के लिए ये वैकेंसी रहेगी। डिप्लोमा मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल यहाँ बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। बाकी देखिए बात करें यहाँ एक्सपीरियंस की, तो अगर आपके पास एक साल का भी एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली एक साल का एक्सपीरियंस कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इतना है कि आप लोगों को थोड़ा सा सैलरी पैकेज एक्स्ट्रा दिया जाता है, मतलब इंक्रीज करके दिया जाता है। दो लाख तक आपका सैलरी पैकेज रहेगा। हैदराबाद सिकंदराबाद लोकेशन है। पाँच जनवरी से चौदह जनवरी तक ये interview का आपका कंडक्ट कराया जाएगा। गाइस साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक interview रहेगा। आप लोग अपने टाइमिंग से पहले ही आपको जाना है और किसी भी दिन जा सकते हैं। पाँच से लेकर चौदह जनवरी तक कभी भी आप लोग चले जाइए, interview यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी देखिए वेन्यू मतलब किस लोकेशन पर आपको पहुँचना है हैदराबाद में वो दिया गया है। और यहाँ पर अगर मान लीजिए आप हैदराबाद के स्टूडेंट हैं तो आप देखना चाहते हैं कि ये लोकेशन का मैप मतलब कहाँ पर है, किस जगह है, तो गाइज इसका मैप भी दिया गया है। ये मैप भी इस पर टच करेंगे आप लोग तो मैप ओपन हो जाएगा। मैप में ये लोकेशन ओपन हो जाएगी कि किस जगह ये लोकेशन आपको देखने के लिए मिलेगी। बाकी देखिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट देखेंगे ये जो वैकेंसी है, इस वैकेंसी के लिए ओनली और डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। डिपार्टमेंट आपका प्रोडक्शन रहेगा, क्वालिटी रहेगा और भी आप लोगों का इससे रिलेवेंट ट्रेनिंग डिपार्टमेंट रहने वाला है। और आप सभी यहाँ जो भी कैंडिडेट है, जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद आगे यहाँ अदर किसी पोजीशन पर पोजीशन पर एक्सटेंड कर दिया जाएगा।
फर्स्ट ईयर में जब आप होंगे तो आप लोगों को सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये per month in hand stipend दिया जाएगा। जब आप दूसरी साल सेकेंड ईयर में होंगे तो सैलरी पैकेज मतलब स्टाइपेंड बोल सकते हैं बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पर दिया जाएगा। और हो सकता है गाइस देखिए मैं यहाँ पर आपको इतना बता रही हूँ, इन हैंड मान लो थोड़ा बहुत कट पिट के आपको पंद्रह हज़ार तक मिल जाएगा, यहाँ आपको अठारह हज़ार तक मिल जाएगा इन हैंड, बट सैलरी बहुत अच्छी दे रहे हैं क्योंकि इस अकॉर्डिंग देखा जाए अभी तक मैंने यहाँ फ्रेशर स्टूडेंट की जितनी भी प्राइवेट कंपनीज देखी है, प्राइवेट कंपनी में इतना पैकेज नहीं देखा है और वो भी फ्रेशर के लिए बिल्कुल भी नहीं। कैंडिडेट यहाँ ज़रूर अप्लाई करें, आप एलिजिबल है तो। सबसे अच्छी बात यह है गाइस 2021 और 22 के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई करेंगे, बट 20 या फिर इससे बाद वाले जो भी हमारे कैंडिडेट हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते। ओनली 21 और 22 के बैच वाले ही एलिजिबल रहेंगे। डिप्लोमा मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल अप्लाई कर सकते हैं। गाइस ज्वाइनिंग इमीडिएटली रखी जाएगी। अगर आप इंटरव्यू देने जाते हैं और वहाँ आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको इमीडिएटली यहाँ पर ज्वाइन करना होगा। ऐसा नहीं कि आप लोगों को वहाँ 10-15 दिन बाद आपकी ज्वाइनिंग होगी, ऐसा नहीं होगा क्योंकि प्राइवेट कंपनी है, इमीडिएटली ज्वाइनिंग करनी पड़ेगी। बाकी लोकेशन आपका रहेगा, देख सकते हैं हैदराबाद। ऑफिस छः दिन तक आप लोग का रहेगा, वन डे लीव रहेगा। बाकी देखिए प्लांट आपके दो रहने वाले हैं, फर्स्ट प्लांट और सेकंड प्लांट, किसी में भी आपका जॉब रह सकता है। मैकेनिकल इंजीनियर का रहेगा यहाँ पर रोल और, और आपका जो प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी रहेगी। बाकी देखिए यहाँ पर आप सभी की जो एजुकेशन रहने वाली है, डिप्लोमा मैकेनिकल अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स, टेलीकम्युनिकेशन, ये सभी आप सभी की ब्रांच रहने वाली है। बाकी आप लोगों से कोई भी की स्किल या फिर अदर कोई एक्स्ट्रा आपसे स्किल नहीं मांगा गया है। तो गाइज यहाँ पर पहली ऐसी वैकेंसी है जिसमें कोई भी ऐसा की स्किल नहीं मांगा गया है कि आप लोगों के यहाँ पर ये की स्किल होगा तभी अप्लाई कर पाएंगे। आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ इन ब्रांच से डिप्लोमा किया है तो आप इस इंटरव्यू को अटेंड कर सकते हैं और आप वहाँ पर उस इंटरव्यू में थोड़े बहुत क्वेश्चन जो भी पूछते हैं, जो भी आपसे पूछा जाता है वो बता पाते हैं तो आप लोगों को तुरंत सेलेक्ट किया जाएगा। वहाँ पर आपको तुरंत रिजल्ट भी देखने के लिए मिल जाता है, आप सेलेक्टेड हुए हैं या नहीं हुए, ये सभी चीज़ें। मैप, ये मैप की लोकेशन दी गई है, बाकी वेन्यू दिया गया है, टाइमिंग डेट आपको सारी चीज़ें दी गई हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा इस ऐसी ही और भी अपडेट मैं आपको देती रहती हूँ जो हमारी यूट्यूब से छूट जाती है।